अग्याव आप अप्रफिकेशन बेल इकन को भी दबाना ना भूले ताकि किसी भी तरह का वीडियो आप लोड करो तो आप तक जल से जल पहुंच सके तो चली यह वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको पता है कि आप अपने आई से जो ब्यूटिफुल वर्ल्ड है हमारा उसको प्रोपरली आप देख सकते हैं अगल बगल के चीजों को आप प्रोपरली देख सकते हैं ठीक है न जो भी कलर्स का हो आप उसको देख पाते हैं अ क्या ऐसा है हमारे eyes में क्या ऐसा है जो कि हम दूर के चीजों को भी देख सकते हैं अलग-अलग colors को भी देख सकते हैं तो चलिए उसको अब देखते हैं eyes का जो structure है उसको देखते हैं कि इसमें क्या ऐसा है जो कि दूर के चीजों को नजदीक के चीजों को अलग-अलग colors को हम तो आप देख रहो यह वाला जो आपको दिखाई दे रहा है यह हमारा आइस का एक structure दिया हुआ है जो हमारे आइस आइस सोकेट में लगा हुआ रहता है एक बाल सॉकेट टाइप है यह स्पेरिकल सेप में आपको दिख रहा होगा ठीक है ना और इसमें अलग-अलग parts हैं सभी parts के बारे में हम discuss करेंगे इसमें अब देखें यह वाला जो है इसको हम लोग retina बोलते हैं आप चाहें तो इसको इस picture को draw भी कर सकते हैं properly draw कर लीजेगा ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाएगा आप स्क्रिन सोट ले सकते हैं यहां पर देखें यह वाला यहां पर एक मसल्स होता है जो सिलियरली मसल्स इसको बोलते हैं और यहां का यहां पर यह वाटर लिक्वीडी टाइप होता है लिक्वीड टाइप होता है और यह बीच में जो होता है न पोपिल होता है उसके बाद यह ज ठीक है ना उसके बाद दिखे किलियरली जेली यहां पर यह जो है ना पूरा जेली सबस्टांसे होता है लिक्वीड टाइप रहता है फिर इसको बोला जाता है इधर का जो पार्ट से आपको दिखाई दे रहोगा यह सब हमारा क्या है अब हैस्के बादे में डिसके सको करेंगे तो और प्रोपर वयसे अभी बस बता दे रहें अब को यहां पर यह एक आप टीक नर्व सोता है यहां है यहां पर blind sport बोला जाता है और लेंस हमारे यह वाला लेंस है ठीक है ना और रेटीना हमारे यह है तो आप चलिए one by one करके एक एक चीजों को देखने वाले हम लोग यहां भी बोल रहा है कि हम लोग human eye बहुत छोटा होता है हमारे जो eyes है लगवा 2.5 cm के length में होता है इतना लंबाई होता है इसका और हमारे जो eyelid होता है जिसको जैसे कभी कैसे आपका कुछ आख में पढ़ने लगा या ज्यादे speed हवा चल रहा है तो आप अपना eyes को बंद कर द बोलते हैं ना उसी को क्या बोलते हैं आई-lead बोलते हैं यह क्या करता है हमारा आख का internal parts को protect करके रखता है किसी भी चीजों से यह injury होने में जैसी कोई आप पे कुछ फेकता है अगर तो अब जट से आख उपर वाला बंद कर लेते हो तो यह हमको injured होने में से बचाता है ठ पूपील क्या होता है कि inner aperture होता है हमारे आख का अंदर का aperture होता है जिसको हम लोग center में देख सकते हैं यह बिल्कुल center में होता है जिसको हम लोग पूपील बोलते हैं जैसा कि आप देख रहे हो यह एकदम center में होता है बीच में होता है बिल्कुल ना यह इसी को हम लोग लाइट जो हता है हमारे आख के अंदर हमाला कलरवाला पार्ट होता है वह हमारी इरीज ही है जिसменे क्या क्या involving रहता है यह हमारा size को control करता है जो पपील होते हैं जो अभी जस्ट बता है जिससे light enter करता है जो छोटा सा whole type होता है इसका size को यह control करके रखता है कौन Eries ठीक है Eries का काम क्या है कि पपील का size को control करता है जैसे कि the Eries increase जैसे Eries increase होता है decrease होता है the size of the pupil regulate the amount of the light that enters through the pupil अब Eries का बढ़ना घटना वो क्या होता है और यह पपील क्या करता है उसको जैसे कि जो हमारे light कितना enter करेगा कितना हमारे आख में light जा रहा है कितना पढ़ रहा है बाहर में कितना चमकीला है कितना ज्यादा light है उस हिसाब से यह हमारा पुपिल जो है इसको यह control करके रखता है इरीस को size कि कितना आपको तब कितना light आ रहा है कितना amount of light हमारे आख में enter कर रहा है उस हिसाब से यह क्या करेगा पुपिल इसको control करके रखता है कि आपके आख में ज्यादा light खुसरा तो उस हिसाब से हो उसको मतलब increase करेगा और decrease क करेगा कम light है तो medicines करेगा इस ही आप से और बारे में कि इसह Cass Stand-Upị से प्रणूंशी आप होता है आग का जो white वाला पार्ट होता है ना आग का जो şноваas नेस करें बाहर से दिखता है तो उसी को हम लोकि से म्धाच से अबलते हैं उसी इससे भरा होगा रहता है लेकिन वह ट्रांसपेरेंट होता है oke clear होता है water, pāनी type होता है पुरा clear water type होता है नक्स्ट हमारा क्या है भाबु कॉर्णिया enquक्स्ट क्या होता है CORNIA, it is a thin transparent tissue that covers in the front of the eye इसको देख लू यहाँ पे यह जो कोर्णिया है यहां वाला जो है यह पार्ट का पार्ट इसी को हम लोग क्या बोलते हैं कोर्णिया बोलते हैं और यह यहां पे ट्रांस्पेरेंट होता है यह वाइट वाला जो ट्रांस्पेरेंट होता है कवर करता है आगे वाला आख को पूरी तरह से कवर करके रखता पीछे यह जो हमारा बॉल है यह पूरा बॉल है इसके पीछे आपको दिखाई दे रहोगा यहां पर इसी को हम लोग रेटीना बोलते हैं लाइन लाइनिंग दिख रहा होगा आपको यह हमारा क्या है यह वाला इसी को रेटीना बोलते है जो रेटीना होता है यह रेसेप्ट तो तरह को होता है receptors होते है लईट को ये रेसेप्ट करता है इसमें roads और cons जिसको बोला जाता है वह ही पर रहता है अब यह जो roads और cons है ना इसके त्वारा जो roads और neural thoughts जहां पर Retina के पास रहता है light को receive क्या, receive करने के बाद क्या करता है, response करता है, light को response देता है और फिर ये generate impulses generate करता है, जिसके थूँ ब्रेन को वो पढ़ पाता है कि कौन सा light enter हो रहा है, क्या हो रहा है जैसे कि अब वहाँ पे nerves भी होते है, nerves के थूँ क्या करता है, roads और cones के करन, वो light को पकड़ता है कि किस चीज का light आ रहा है हमारे अंदर, और फिर ब्रेन को भेजता है, कि क्या है, ब्रेन फिर उसको read करके फिर वो बताता है हमको कि हम लोग क्या देखे, ठीक है, हम लोग क्या देखे, ब्रेन फिर message करता है ये कौन सा roads क्या करेगा, ब्रेन को message करेगा कि कौन सा light को देखे है और फिर brain उसको read करेगा read करके फिर क्या करेगा वापस हो back भेजेगा कि हम लोग कौन सा light को देख पात रहे हैं कौन सा light बाहर में हम लोग देखे हैं ठीक है तो इसका retina का यही काम है next हमारा ciliary muscles करें यहां पर बोल क्या रहा है कि ciliary muscles के कारण हमारे जो lens है दूर के देखने के लिए बड़ा और पास के चीजों के लिए देखने के छोटा हो जाता है ठीक है तो इसका यही काम होता है next हमारे क्या है बारे आपको पता होगा लेंस के कारण ही जारा कुछ देख पाते हैं यह transparent tissue होता है बिल्कुल transparent आर पर दिखने वाला और यह किसके बीच में रहता है पुपिल और retina के बीच में आपको lens देखने को मिल जाएगा वहीं पर है जैसा कि आप structure में भी देख लो यहाँ पर पुपिल कहां पर है यहां पर है और retina हमारा यहां पर है तो इसके बीच में यह हमारा है यही white वाला जो दिख रहा होगा यह हमारा lens है ठीक है अब इसका काम क्या है चलिए देखते हैं इसका काम क्या है कि जैसे कि light इसके थूँ एंटर करता है तो जब light इसके थूँ पास कर बाईज करता है ना तो क्या करता है कि यह पपील into the eyes, फूरूद अांक में ठीक है हमारा और यह help करता है, मदद करता है image को देखने के लिए, जो उसके फूरू light रिज जो जा रहा है ना उसमें पता चलता है कि कुन सा यह कुन सा image है, किस तरह का, मतलब image ये बना देता है अंदर जाकर कि कुन सा, अब बाहर में क्या देखे हो, उसका image ये अंदर जाकर बना देता है ना, ये lens help करता है, focus करने में कुन सा light पास हो रहा है हमारे पपिल के थूँ, और उसके थूँ जो raise जा रहे हैं, image ये बताता है कि कुन सा image है, क कौन सा रोट्स थें, उसके थूँ, फिर वो message भेजता है, message भेजता है वहाँ, message भेज कर बताता है, brain को कि का है, क्या ने, और फिर brain उसको read करकर, वापस message भेजता है, कि ये है, तब जाकर हमारा आँख, इतना process होने के बाद, हम कोई भी चीज़ों को properly देख पा रहे हैं, तो ये जट-जट process होता है, ऐसा नहीं कि लेट होता है, तब अगर लेट होता है, तो हम लोगों को देखने में कोई भी चीज़ बहुत time लगता है, ऐसा नहीं है, okay, next हमारा क्या है, optic nerves, optic nerves क्या है, it connects the eye to the brain, और देखो, nerves ये है, ये आँख को brain से connect करता है, अब impulses को carry करता ह brain से, मतलब कि क्या जैसे कि आँख से brain को connect है, और ये eyes भेजता है, वहाँ message कि क्या है, क्या हम देखे है, फिर message क्या करता है, impulse करको उसको पढ़ कर अच्छा, रीट करके, फिर brain इसको देता है, ठीक है ना, ये क्या देखो, एक हमारे क्या है, लास्ट है, ये सब हमारा other topic है, सिर्फ हम eyes के बारे में ही ये discuss करने वाले, इससे related है, बट mainly जो हमको पढ़ाना तो उसके बारे में हमको पढ़ा दिये, और ये blind sport हमारा last topic है, तो इसको देख लेते हैं, एक portion होता है retina में, जहाँ पे nerve fibers enter through the optic nerves, ठीक है ना, एक portion है retina पर, आप देखोगे, जहाँ पे nerves fibers, ज enter करता है, अब ये जो portion है, does not have any, इसके पस ना roads है, ना cones है, roads और cones के करना हम पता है, कि इसके through image को पढ़ता है, मतलब sensitive, ये sensitive रहता है, और तब जाकर ये message भेजता है, वहाँ पे, ठीक है ना, and image falling on this portion, अब इस portion पर जो image fall करता है retina का, तो ये देख नहीं पाता है, ठीक है retina का हमको पता है, कि वहाँ का retina जहाँ था, roads और कौन था, इस पे image गिरता था, तो इन लोग पढ़ लेते थे, क्या है, क्या नहीं, लेकिन blind spot एक ऐसा part है, ऐसा portion है, जहाँ पे, अगर image वहाँ पे गिरता है, कि कौन सा image है, तो ये उस image को नहीं पढ़ पाता है, ये उस image क तो यहाँ पे किसी भी तरह का कोई sport नहीं होता, किसी भी तरह का कोई image नहीं बनता है, तो ये blind spot इसका इसलिए नाम दिया गया है, तो I hope कि आपको clear हो गया होगा, अगर और भी कोई वीडियो पढ़ना है, तो आप मेरे चैनल को dive subscribe किया, comment भी किजिए, मैं उस topic को भी discuss करू बाई, टेक केर, थैंक यू